Hello everyone. So guys, सबसे पहले वीडियो शुरू करने से भी पहले मैं यही बोलना चाहता हूं कि प्लीज़ गाइस, दाढ़ी पे Veet Hair Removal Cream मत लगाइए। ये वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूं because बहुत सारे कमेंट्स मुझे मिल रहे हैं जो बोल रहे हैं कि क्या हम इसको मूछों पे लगा सकते हैं, दाढ़ी में लगा सकते हैं। And I am surprise to see कि भाई ये तो बेसिक चीज़ें हैं कि सबको पता है कि we cream hair removal creams नहीं लगाना चाहिए, बट फिर भी I have got queries and I have got queries from Mukesh Mavi who is writing दाढ़ी मूछ पे लगा सकते हैं, and one from Dilshad Garden is asking क्या इसको फेस पर यूज कर सकते हैं as a shaving cream. I am surprised, मतलब ये कैसे आप लोग सोच सकते हैं कि एक हेयर रिमूवल क्रीम को आप अपने दाढ़ियों पे लगाओगे। सो गाइज, आज का जो वीडियो है इसी टॉपिक पे है। कुछ क्वेश्चंस मैं और भी लूंगा इसी टॉपिक पे जो मेरे वीडियोस पे कमेंट्स आए हैं। इससे पहले मैंने दो वीडियोस बनाए हैं Veet Hair Removal Cream का। एक मैंने लाइव डेमो किया था, इसका आई बॉल पे मैंने मेंशन कर दिया है, और एक वीडियो मैंने किया था कि Private Parts पे Veet Hair Removal Cream लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। अगर आपने नहीं देखा है दोनों वीडियोस तो लिंक यहाँ पे है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, तो प्लीज़ जाके देखिए। और प्लीज़ दाढ़ी पे नहीं लगाना चाहिए क्योंकि केमिकल होता है इसमें। अगर आप दाढ़ी पे लगाते हैं, दाढ़ी हम आ, फेस में लगाते हैं, दाढ़ियों पे लगाते हैं, तो ये बहुत सेंसिटिव है। जो ये एरिया है ना, बहुत सेंसिटिव एरिया है। तो इस पे अगर आप केमिकल लगाते हैं, क्रीम लगाते हैं, तो ये एरिया जल जाएगा, आपका स्किन जल जाएगा और वो परमानेंटली आपका जो डैमेज होगा वो परमानेंट हो जाएगा। तो प्लीज़ गाइज, दाढ़ी और मूछ पे Veet Hair Removal Cream क्या कोई भी हेयर रिमूवल क्रीम आपको कभी भी नहीं लगाना है। सो गाइज, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, जो और भी क्वेश्चंस मेरे चैनल पे आए हैं। लोग पूछते हैं ये कहाँ मिलता है ये क्रीम। सो गाइज, अगर आप मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं या फिर टीयर वन या टीयर टू सिटीज़ में रहते हैं तो ऑनलाइन आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा नाइका पे, फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे। बट अगर आप जहाँ रहते हैं वहाँ ऑनलाइन प्रोडक्ट्स नहीं आते हैं तो आप किसी ग्रॉसरी शॉप में जाके पूछ सकते हैं या फिर जो आपका मेडिकल शॉप है उस पे जाके आप पूछ सकते हैं, वहाँ आपको डेफिनेटली ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। उसके बाद क्वेश्चंस uh, पूछते हैं Aditya Kumar, hey bro, is there any product that remove hairs permanently? ये भी बहुत ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है कि क्या हम अपने बालों को परमानेंटली रिमूव कर सकते हैं? आंसर है हाँ, लेकिन कोई भी हेयर रिमूवल क्रीम से आप नहीं कर सकते हैं, ये आप बात जान लो। हेयर रिमूवल क्रीम आपके बालों को टेम्पररी रिमूव करेगा, एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद जैसे ही आपकी ग्रोथ होती है बालों की वो वापस आ जाएगा। अगर आपको हेयर परमानेंटली रिमूव करना है तो आपको लेज़र ट्रीटमेंट कराना पड़ेगा, जो कि बहुत एक्सपेंसिव होता है। और अगर आपको फिर भी अगर आप लेज़र ट्रीटमेंट नहीं करा सकते हैं तो एक क्रीम आता है वाओ साइंस का वैनिश क्रीम। उस वैनिश क्रीम को आपको हेयर रिमूवल क्रीम लगाने के बाद आपका जब बाल वहाँ से निकल जाए, मान लीजिए चेस्ट पे आपने किया, आपने चेस्ट से बाल निकाल लिया, तो उस क्रीम को हेयर वाओ का जो वैनिश क्रीम है उसको आपको लगा के रख देना है। एक महीने तक अगर आप करते हैं तो आपके जो बाल हैं वो धीरे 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 वहाँ से ख़त्म हो जाएंगे, फिर नए बाल नहीं आएंगे। और वो आप किसी भी पार्ट पे यूज़ कर सकते हैं बॉडी के, चाहे वो आपके Private Parts हो, चेस्ट हो, हेयर हो, लेग्स हो, किसी भी पार्ट पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए वैनिश क्रीम से पर, तो प्लीज़ मुझे बताइए कमेंट करके, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। बट इधर उधर से सुन के कहीं पे भी कुछ भी कर लेना इट्स नॉट राइट, बिकॉज बहुत सारे comments मुझे मिलते हैं जो बोलते हैं कि मैंने Veet Hair Removal Cream लगाया और वो जलने लग गया, फिर मैंने उसको छोड़ दिया। But guys you have to understand, ये केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट है, इसको आपको ठीक से लगाना है। सबसे पहले एक पैच टेस्ट करना है, कहीं पे भी, कहीं पे भी एक यहाँ पे आपने एक पैच टेस्ट कर लिया, लगा के देखा कि आपको जल तो नहीं रहा। अगर आपको नहीं जल रहा तो आप इसको पूरे हाथ में लगाइए। अगर इसको जलने लग गया आपका थोड़ा सा लगाने के बाद, तो आप इसको मत लगाइए, छोड़ दीजिए, आपका स्किन सूट नहीं करता है। तो गाइज उसके बाद क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि हमारा स्किन नॉर्मल है या सेंसिटिव है, कैसे पहचानें? बिकॉज मार्केट में दो तरीका का Veet Hair Removal Cream है, एक तो ये ऑरेंज कलर का और एक ब्लू कलर का। ब्लू कलर है सेंसिटिव वाला और ये है नॉर्मल वाला। तो गाइस सबसे पहले अगर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा एक्ने होता है, पिंपल होता है, या फिर आपके बॉडी पार्ट्स में बहुत ज़्यादा पिंपल और एक्ने की प्रॉब्लम्स हैं, तो आप नॉर्मल वाला तो बिल्कुल मत यूज़ करिए, आप सेंसिटिव वाला यूज़ करिए। अगर आपके बहुत जल्दी रैशेस हो जाते हैं, कोई भी प्रोडक्ट आप यूज़ करते हैं तो आपके प्रोडक्ट आपको रैशेस निकल आते हैं या पिंपल निकल आते हैं, तो भी आप समझिए कि आपका स्किन सेंसिटिव है, आपको वही वाला लेना है, ब्लू वाला। अगर आपका स्किन नॉर्मल है, कोई इतना रैशेस के प्रॉब्लम नहीं है, एक्ने पिंपल का प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी फट से आपका स्किन रिएक्ट नहीं करता है, तो आप ये वाला यूज़ करिए। सो गाइज ये थे कुछ क्वेश्चंस जो मुझे लगा एड्रेस करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज लोगों को पता ही नहीं है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। एंड इट्स माई रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो मैंने दो वीडियोस बनाए हैं उस पर comments एक आता दो आता तो मैं नहीं करता शायद, बट इतने सारे लोग पूछ रहे हैं, मुझे पता है लॉकडाउन है, लॉकडाउन है तो पार्लर्स बंद है, तो ऑब्वियसली दाढ़ी बढ़ चुका है, तो क्या करें भाई, Veet Hair Removal Cream लगा लेते हैं दाढ़ी पे, चला जाएगा अच्छा आराम से। गाइस ये मत करिए, मतलब मैं बार-बार यही क्वेश्चंस को रिपीट कर रहा हूँ बिकॉज ये क्वेश्चंस आ रहे हैं। मूंछ पे लगा दे, अच्छा लगा के ऐसे लगा के पोंछ दें या शेव कर दें, सोचिए, मतलब क्रीम को as a shaving foam use करने के बारे में लोग बोल रहे हैं। तो प्लीज़ गाइज नहीं यूज़ करिए फेस पे, ये बॉडी पे यूज़ करने की चीज़ है, बॉडी पे यूज़ करिए, please don't use it on your face. और अगर अब भी कोई क्वेश्चन है आप लोगों का सो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, बिना पूछे प्लीज़ इस प्रोडक्ट को मत लगाइए। आपको अगर कुछ भी पूछना है, अगर आप पे कुछ भी क्वेरी है मन में इस क्रीम को लेके लगाने से पहले, तो इंटरनेट पे जाइए, गूगल पे जाइए, फेसबुक पे जाइए, वीट को डायरेक्टली क्वेश्चन कर दीजिए, मुझे क्वेश्चन कर लीजिए, बट प्लीज़ बिना सोचे समझे ये क्रीम को मत लगाइएगा, परमानेंट डैमेज हो जाएगा। So guys thank you so much for watching my video till now. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ Subscribe my Channel, और अगर आप मेरे पहले सब्सक्राइबर्स हैं तो thank you for stopping by. इस लॉकडाउन के पीरियड में please be safe, be at your home, बाहर मत जाइए। हम बहुत क्लोज हैं इस बीमारी से बचने के लिए, कम ख़त्म हो सकता है थोड़े ही दिनों में अगर हम सब घर के अंदर रहते हैं तो। तो please guys follow what government is saying, what our honourable prime minister has said. Please follow everything and stay indoors and watch my videos. Thank you so much for watching. Thank you.